चलिए तो आगे नेक्स्ट टॉपिक है स्पीड। तो स्पीड बेसिकली आप लोअर क्लास से पढ़ते आ रहे हो वैसे तो, तो स्पीड आप सबको पता है कि क्या होता है, it is a distance travel upon time taken. Okay, कितना डिस्टेंस कितने समय में आपने ट्रैवल किया है उसका मतलब होता है स्पीड। ठीक है, वो आपको स्पीड देगा। तो speed of body gives us an idea of how slow और fast that body is moving. तो स्पीड से ही हमको पता चलता है कि कितना फास्ट है ऑब्जेक्ट या कितना स्लो है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर आपको कहूँ कि कोई व्हीकल है वो दस या पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से जा रहा है, तो आपके माइंड में एक ऐसा थॉट आएगा कि वो स्लो जा रहा है। ठीक है, वही मैं कहूँ कि कोई कार है वो हंड्रेड किलोमीटर या वन ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर पे जा रही है, तो आपको इमेजिन होगा कि वो कार काफ़ी तेज़ जा रही है, वो कार हाईवे पर मूव कर रही है। ठीक है, तो अकॉर्डिंगली स्पीड है वो एक आइडिया देता है कि how slow और fast the object is moving, right. Second है कि उसका definition, speed of the body is defined as distance travelled per unit time. Simple definition है distance travel per unit time. ठीक है, तो उसका फॉर्मूला क्या होगा, v is equal to s by t, v is equal to s by t। तो काफी सिंपल फॉर्मूला है। v यानी क्या होगा, स्पीड होगा, s यानी d distance होगा और t यानी टाइम होगा। ठीक है, तो आप अपने हिसाब से d by T भी लिख सकते हो, it's your choice. Okay, अभी यहाँ पे डिस्टेंस, तो डिस्टेंस का ऐसा यूनिट क्या होता है, डिस्टेंस का ऐसा यूनिट क्या होता है, मीटर, और टाइम का ऐसा यूनिट क्या होता है, सेकेंड। ठीक है, तो डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो मीटर बाय सेकेंड, तो इसीलिए इसका जो ऐसा यूनिट है वो होगा मीटर पर सेकेंड। ओके, तो ऐसा यूनिट काफी इंपॉर्टेंट है, वो याद रखना है। ठीक है, और एक चीज जो यहाँ पे आगे मेंशन की थी कि स्पीड जो है वो एक स्केलर क्वांटिटी है। ठीक है, speed is also a scalar quantity, तो याद रखना कि स्पीड स्केलर है। ठीक है, डिस्टेंस अपॉन टाइम का रेशियो है। तो इसका सीधा मतलब है कि स्पीड जो है वो आइदर पॉजिटिव होगी या जीरो होगी। ठीक है, then next important या तो फिर वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन और कॉन्सेप्ट you can say, ठीक है, uniform speed. What do you mean by uniform speed?
तो यूनिफॉर्म स्पीड क्या होगा? If object covers equal distance in equal time, बस इतना ही याद रखो, equal distance in equal interval of time, ठीक है। ये हाईलाइटेड पार्ट है, ये फ्रेज याद रख लो तो इजीली आप यूनिफॉर्म स्पीड का डेफिनेशन याद रख सकते हो, ठीक है। So object travels equal distance in equal time, तो हम उसको बोलते हैं uniform speed. For an example की ऑब्जेक्ट जीरो सेकेंड पे रेस्ट पे, फिर एक सेकेंड पे वो दो मीटर पे, फिर दो सेकेंड पे वो चार मीटर पे, फिर तीन सेकेंड पे वो छः मीटर पे। लाइकवाइज if you consider तो उसको बोलते हैं यूनिफॉर्म स्पीड। अगर unequal distance in equal time है तो नॉन यूनिफॉर्म स्पीड है, सिंपल, ठीक है। उसको हम यूनिफॉर्म मोशन भी बोल सकते हैं। The next concept is average speed. तो एवरेज स्पीड क्या होता है? It is just a ratio of total distance upon total time. Average speed का काफी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ठीक है। इसके बेस्ड न्यूमेरिकल्स भी सॉल्व करेंगे हम। It is a ratio of total distance upon total time, very important, ठीक है। जितना भी डिस्टेंस है उसको एडिशन करो, डिवाइड बाय टोटल टाइम करो, तो आपको एवरेज स्पीड मिल जाएगा। Average speed is the ratio of total distance travel upon total time, simple एकदम, ओके। तो इसके बाद हम देखते हैं वेलोसिटी। ओके, चलिए तो वेलोसिटी से पहले हम कर लेते हैं कवर यूनिफॉर्म मोशन। तो जैसा कि मैंने आगे बताया था कि यूनिफॉर्म मोशन एक्चुअली क्या होता है, it covers equal distance in equal time. बस ये फ्रेज याद रखो, काम हो जाएगा। Equal distance in equal time, simple है, ठीक है। चीज़ें कॉम्प्लिकेट नहीं करनी है, चीज़ें सिंपल रखना है। तो यहाँ पे देखो ग्राफिकल बेस समझो तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ यहाँ पे दिया है। तो ऑब्जेक्ट एक सेकेंड पे दस मीटर मूव कर रहा है, ठीक है, सॉरी एक मिनट में दस मीटर मूव कर रहा है, वो यूनिट मीटर में दिया है, ऑलराइट। फिर सेकंड if you observe कि दो मिनट में ऑब्जेक्ट कहाँ पे, दो मिनट में ऑब्जेक्ट बीस मीटर पे, ठीक है। उसके बाद अगर ऑब्जर्व करो तो तीन मीटर पे वो कहाँ पे, तीस मीटर पे, तीन मिनट में से, ठीक है। तो लाइकवाइज if you observe तो हर एक सेकंड में वो दस मीटर ट्रैवल कर रहा है, इसीलिए इसको बोलते हैं यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। तो जब भी यूनिफॉर्म स्पीड या यूनिफॉर्म मोशन बोला है तो they are the same thing. यहाँ पे ये वर्ड काफी इंपॉर्टेंट है, कांस्टेंट स्पीड, ठीक है। तो इसमें स्पीड जो है वो कांस्टेंट रहेगी, सेम रहेगी, वो चेंज नहीं होती, ठीक है। ऊपर आप कार का मोशन देख सकते हो, ठीक है, तो वो एक सेम स्पीड से मूव कर रहा है, तो that is called as uniform motion, ठीक है। Equal distance in equal time, जैसा मैंने बोला, कॉम्प्लिकेट नहीं करना है, सिंपल रखना है एकदम। तो चलिए इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं।
ठीक है, तो उसके बाद आता है कि नॉन यूनिफॉर्म मोशन। तो नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या है? Again it is unequal distance. ठीक है, नॉन यूनिफॉर्म मोशन क्या है? वो अनइक्वल डिस्टेंस है in equal interval of time. वो था equal distance in equal time, इसमें unequal distance in equal time. Okay, यहाँ पे ग्राफ है वो एक्सपोनेंशियल ग्राफ कुछ ऐसा बनेगा यहाँ पे। तो ये जो ग्राफ है वो नॉन यूनिफॉर्म मोशन का है। ओके, तो it is actually called as a curved line. यहाँ पे जो ग्राफ है वो कैसा दिखेगा? ग्राफ दिखेगा कर्व्ड लाइन। ओके, तो आप वो व्हीकल का मोशन देख सकते हो कि वो काफी से तेजी से आगे बढ़ रहा है। ठीक है, पहले स्लो है, फिर उसकी जो स्पीड है वो इंक्रीज होती चली जा रही है। तो it is called an accelerated motion. ठीक है, एक्सेलरेशन हो रहा है यहाँ पे, तो उसका जो स्पीड है व्हीकल का वो बढ़ रहा है। ओके, तो I hope कि जो यूनिफॉर्म मोशन और नॉन यूनिफॉर्म मोशन है उस दोनों के बीच का जो कॉन्सेप्ट है एकदम क्लियर है आपके माइंड में। ठीक है, फिर आगे वेलोसिटी देखते हैं। चलिए, तो आगे हम देखते हैं वेलोसिटी। तो वेलोसिटी बेसिकली होता क्या है, तो उसके पहले स्पीड का कॉन्सेप्ट है वो रिकॉल कर लो एक बार। स्पीड क्या होता है कि it is a ratio of distance travel upon time taken. तो फिर वेलोसिटी क्या होगा? तो velocity of a body is defined as displacement upon time. Speed था डिस्टेंस अपॉन टाइम, वेलोसिटी होता है डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। काफी इंपॉर्टेंट चीज है ये। ठीक है, तो माइनर ऐसा डिफरेंस है दोनों के बीच में। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला हो जाएगा डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, जैसे स्पीड का था डिस्टेंस अपॉन टाइम, इसलिए वेलोसिटी है वो भी एक वेक्टर क्वांटिटी है। ठीक है, वेलोसिटी क्या है वो होगा एक वेक्टर क्वांटिटी। स्पीड क्या था वो था स्केलर क्वांटिटी, वेलोसिटी वेक्टर है इसलिए इसमें डायरेक्शन मैटर करेगा। ओके, यहाँ पे हो गया ये वेक्टर। ठीक है, तो यहाँ पे v क्या है उसको हम वेलोसिटी बोलते हैं, s by t, confusion ना हो इसलिए सेम इक्वेशन रखा है। ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट और डिस्टेंस यही चीज आपको माइंड में रखना है। ठीक है, v is equal to s by t।
तो जैसे कि स्पीड का जो यूनिट था वो था मीटर पर सेकेंड, तो यहाँ पे भी वही यूनिट रहेगा मीटर पर सेकेंड। और बिगर यूनिट जैसे हम प्रैक्टिकल लाइफ में यूज करते हैं जो है किलोमीटर पर आवर, ठीक है। उसके बाद यूनिफॉर्म वेलोसिटी का कॉन्सेप्ट है। तो जैसे यूनिफॉर्म स्पीड था, ठीक है, यूनिफॉर्म स्पीड यानी equal distance in equal time, तो इसमें होगा equal displacement in equal time, ठीक है। चीजें सिंपल रखो, अगेन बोल रहा हूँ। तो body has a uniform velocity if it travel in a specified direction in straight line and moves over equal distance in equal time, ठीक है। तो जैसा मैंने यहाँ पे पहले डेफिनेशन बताया कि आप क्या याद रख सकते हो, equal displacement in equal time. यहाँ पे होगा स्पेसिफाइड डायरेक्शन विद डिस्टेंस, तो डायरेक्शन विद डिस्टेंस क्या हो गया, तो हो गया डिस्प्लेसमेंट, ओके। तो ये जो हाईलाइटेड चीज है वो लिखनी है आपको, या फिर लिख दो सिंपल वर्ड्स में equal displacement in equal time, okay. फिर जो फैक्टर्स है जो वेलोसिटी को अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे मैंने बताया कि वेलोसिटी क्या है, velocity is a vector quantity. तो जैसे कि वेलोसिटी वेक्टर क्वांटिटी है, इसीलिए उसके दो पैरामीटर्स है, एक हो गया उसका वैल्यू जो है मैग्नीट्यूड, दूसरा हो गया उसका डायरेक्शन। तो ये जो दो है वो उसके फैक्टर्स हो गए जिसके हेल्प से हम वेलोसिटी को डिफाइन कर सकते हैं, राइट। तो पहला है by changing the speed of object और स्पीड ऑफ the body. तो अगर स्पीड चेंज कर रहे हो तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड चेंज हो रहा है, ठीक है। और दूसरी जो चीज़ है by keeping the speed constant but by changing the direction. यहाँ पे जैसे मैंने बोला कि डायरेक्शन चेंज होगा तो ये वेक्टर क्वांटिटी है, ओके। तो यहाँ पे आप यूनिफॉर्म वेलोसिटी का ग्राफ देख सकते हो, सेम ही होगा। यहाँ पे देख सकते हो कि एक सेकेंड में हम दस मीटर ट्रैवल किया यहाँ पे ऑब्जेक्ट, फिर दो सेकेंड के लिए यहाँ पे बीस मीटर ट्रैवल किया, फिर तीन सेकेंड के लिए यहाँ पे तीस मीटर ट्रैवल किया। सो लाइकवाइज देख रहे हैं आपकी हर एक सेकेंड के इंटरवल में दस मीटर ट्रैवल हो रहा है। तो हो गया equal displacement in equal time, uniform velocity का कॉन्सेप्ट है। तो I hope कि वेलोसिटी यहाँ पे एकदम क्लियर हो गया है।